तो चलिए शुरुआत करते हैं इस वीडियो की और देखते हैं अपना सवाल। सवाल JEE Main 2024 में आया हुआ quadratic equations का एक बेहद शानदार सवाल है और हमारे पास quadratic equation दी हुई है 8 की power two x minus sixteen times eight की power x plus forty eight is equal to zero. और आपको बताना है कि sum of all the solutions, जितने भी सॉल्यूशंस आने वाले हैं उन सब का सम क्या होगा। जरा मेरी तरफ देखिएगा भाई, आप सबसे पहले ना अपनी इक्वेशन को निकाल के बाहर रख लो। इक्वेशन है 8 की power two x minus sixteen times eight की power x plus forty eight is equal to zero. आपने क्या फील किया, 8 की पावर x और 8 की पावर x का स्क्वायर, तो आप 8 की पावर x को t मान लो थोड़ी सी देर के लिए। भाई लेट 8 की power x is equal to t, तो ये आपकी एक क्वाड्रेटिक फॉर्म हो जाएगी। क्या बनेगा भाई, t square minus sixteen t plus forty eight is equal to zero. अच्छा, इसके आराम से, बेहद आराम से इसके फैक्टर्स किए जा सकते हैं। ये माइनस बारह और माइनस का चार लिखा जा सकता है, ठीक है जी। तो t इसके आगे भी और t इसके आगे भी, ठीक। तो यहां से t की दो वैल्यूज आ रही हैं, चार और बारह। t की वैल्यूज आ रही हैं, यानी t को तो आपने 8 की पावर x माना था, यानी 8 की पावर x की वैल्यूज आ रही हैं। तो 8 की पावर x एक बार तो आ रहा है चार और 8 की पावर x एक बार आ रहा है बारह, ठीक है। अच्छा, ये हम जानते हैं कि अगर लिखा हुआ है लॉग की बात करते हैं, लॉग की बात करते हैं, अगर ये लिखा हुआ है 2 की पावर थ्री एट है, ठीक, तो हम इसे क्या लिखते हैं, log eight with the base two is three. Two की कितनी पावर एट है, तो log eight with the base two is three, इस तरीके से लिखते हैं। तो इसे हम लिख पाएंगे लॉग फोर, इसे हम लिख पाएंगे log four with the base eight is x, इसे लिख पाएंगे log twelve with the base eight is x। और हमारे पास एक जवाब ये आया है और एक जवाब ये आया, उसे चाहिए sum of all the solutions, तो इन दोनों को ऐड कर लो। तो ये क्या हो जाएगा आपका, ये हो जाएगा log four with the base eight plus log twelve with the base eight, और log a plus log b क्या होता है, log a b, तो ये हो जाएगा log base eight ही रहेगा, ये हो जाएगा चार इंटू बारह फोर्टी एट हो जाएगा। अच्छा, log forty eight, इसे और सिंप्लीफाई कर सकते हैं कैसे, ये लिखा हुआ है log forty eight होता है सिक्स इंटू एट, या आप इसे एट इंटू सिक्स लिख दीजिए, log eight into six with the base eight, तो ये लिखा हुआ है ना log a b, तो ये हो जाएगा further log a plus log b, तो ये हो जाएगा log a plus log b, same base retain कर जाएगा, और log eight with the base eight कितना हो जाएगा, वन हो जाएगा। तो यहां से आपको जवाब मिल जाएगा one plus log six with the base eight. ये बात बिल्कुल सत्य है कि जब आप इसे सॉल्व कर रहे होंगे तो हर स्टेप पर आपको नजर उठा के देखना पड़ेगा, कहीं आंसर ऐसा तो नहीं है, कहीं ऐसा तो नहीं है, और अपने सिंप्लीफिकेशन को आप मजबूत बनाते चले जाएंगे, आंसर की प्राप्ति आप कर पाएंगे। तो उम्मीद करता हूं ये क्वेश्चन आपको समझ आया होगा।